The second book is Knowledge Explorer and the first chapter is National Symbol, Rastri and Pratik, Unscramble the Names of National Symbols Shown in the Pictures. जैसा कि आप देख रहे हैं, यहां पर एक mango, mango का चित्र बना है, लेकिन यहां पर जो word दिया है, वो jumble words मिले जूले हैं, तो आपको बस करना है कि जो सही है, वर्ड को अरेंज करके, यहां नीचे ब्रैकेट में सही लिखना जैसे कि M, A, N, G, O, mango. नेक्स्ट इस, पहले हमें पिक देखना है कि किस चीज़ का पिक है, यह तो मोर है, पिकॉक है, फिर आपको words देखना है, फिर आपको words को सही अरेंज करके, नीचे वाले ब्रैकेट में लिखना है, थर्ड भी वैसे ही बनाना है, आपको picture देखना है, यह एक तिरंगा है, औ इसको अरेंज करके ब्रैकेट में लिखिये, फिर देखिये यह क्या है, पिक को देखिये, इस इस अ, असोक स्टम, अरेंज दपिक, अरेंज दवाट, और राइट यह, लोटस, यह क्या है, कमल है, इसको, वाट को अरेंज कीजे, फिर ब्रैकेट में लिखिये, इस इस यह जो भी देटो, second, yourself, यानि do yourself, यानि आपको खुद से करना है, national aquatic animal of India, जलिए, समुंदरी जीव का नाम आपको यहां पे लिखना है, national game, हमारा राष्ट्रिय खेल कौन सा है, या game कौन सा है, national tree, हमारा राष्ट्रिय पेर कौन सा है, और national river of India, हमारी राष्ट्रिय नदी कौन सी है, इसमें आपको लिखना है, ये सब वर्ग करके, डेट डालके, आपको वुक में complete कर लेना है, अब इसको बता लेना है, चले बच्चों, मैं आपको खुद से बता देती हूँ, हो सके, आप भूल गए हूँ, national aquatic animal of India, हमारी ये मशली भारत देश की कौन सी है, तो यहाँ आपको लिखना पड़े कर डॉल्फिन, डॉल्फिन is our aquatic animal of India, national game of India, होकी is the national game of India, यहाँ पे next hand is national tree of India, जैसा कि आप लोग सभी चानते होंगे, बनियान is the national tree of India, बनियान, next is national river, राष्ट्री नदी, तो सारे ये तो पूरे इंडिया, तो चले बच्चों ये सारे वर्क अच्छे से कंप्लीट कीजिए, तब तक के लिए बाइ,